हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़्यादा famous, tasty and healthy recipe masala bhat. ये रेसिपी हम उन चीज़ों से बनाएंगे जो इजीली हमारे घर में अवेलेबल होते हैं। ये दिखने में जितना ब्यूटीफुल दिख रहा है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, बनाने में आसान है और बहुत ही ज़्यादा खिला खिला भी बनेगा। तो ऐसे टेस्टी मसाला भात बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चावल लिया है। ये दो कप है, जो बड़ा वाला कप होता है उससे दो कप है और वज़न में साढ़े सात सौ ग्राम है, मीन्स एक किलो से थोड़ा सा कम है। और यहाँ पे जो चावल है, मैं नॉर्मल जो हम लोग रेगुलर राइस यूज़ करते हैं मैंने वही यूज़ किया। आप चाहो तो बासमती भी चावल यूज़ कर सकते हैं, बट ये मसाला भात इन्हीं चावल से बहुत अच्छा लगता है। तो अभी मैंने दो कप चावल लिया है। अब मैं इसे धो के आधे घंटे के लिए भीगने रख दूँगी। और ये है तीन कप पानी। जिस कप से मैंने चावल लिया उस कप से मैं तीन कप पानी ले रही हूँ। अगर आप चावल नहीं भिगा रहे हो, डायरेक्ट बना रहे हो तो आप चार कप पानी लेना। अब ये पानी मैं गर्म होने रख दे रही हूँ। उसके अलावा ये है बारीक कटा प्याज, करिया पत्ती, हरी मिर्च, टमाटर, हरा धनिया और बैगन एक बड़ा और दो आलू है। और ये फ्रोज़न मटर है, अगर आपके पास फ्रेश है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा एक दालचीनी का टुकड़ा है, दो तेज पत्ती है, जीरा, सरसों, काली मिर्च, फूल चक्र, लौंग, बड़ी इलायची और जावित्री और हल्दी, मिर्च पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट और ये है गोड़ा मसाला। गोड़ा मसाला नहीं है तो आप गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा तेल है। अभी मैंने एक पैन रखा है, पैन में मैं डाल रही हूँ अराउंड दो बड़े चम्मच तेल। तेल डालकर अब मैं इसमें पहले डाल रही हूँ सरसों, जीरा, फिर सारे सूखे मसाले वन बाय वन में डाल रही हूँ। सूखे मसाले आपके पास जो है आप वही यूज़ कर सकते हैं, या जो आपको पसंद नहीं है वो आप चेंज भी कर सकते हैं। अभी मैंने डाला है तेज़पत्ता और दालचीनी डालकर मैं इसको हल्का मिक्स कर रही हूँ। अभी मैं यहाँ पे करिया पत्ती नहीं डाल रही हूँ, करिया पत्ती मैं बाद में डालूँगी, आप चाहो तो अभी भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाला है प्याज। प्याज को मैंने लंबा लंबा काट लिया, आप इसे चॉप भी कर सकते हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा भून रही हूँ। जैसे प्याज थोड़ा सा भुन जाएगा उसके बाद मैं इसमें करिया पत्ती और हरी मिर्च डाल रही हूँ। करिया पत्ती पहले तेल में डालने से उसके छींटे उड़ते हैं तेल के, इसलिए मैंने अभी डाला है, आप पहले भी डाल सकते हैं। अभी मैंने थोड़ा सा इसको भून लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर डालकर अब मैं इसको और अच्छे से भून रही हूँ। थोड़ा सा जब ये भुन जाएगा उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आलू। आलू को मैंने बिना छिले थोड़े बड़े टुकड़ों में ही कट कर लिया है, क्योंकि अगर इसको हम लोग बारीक कट करेंगे तो ये चावल में पूरी तरह से मैश हो जाएगा। इसे थोड़ा बड़ा काटना है और मैंने छिलके के साथ ही डाला है, आप चाहो तो छिलका भी निकाल सकते हैं, बट मैं एक traditional masala bhat recipe बना रही हूँ, इसलिए मैंने वही यूज़ किया जो यूज़ करते हैं, जैसे कि आलू, बैगन और मटर। आप इसमें गोभी, गाजर भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाला है बैगन। बैगन को भी मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया, क्योंकि छोटा काटेंगे तो ये चावल के साथ पूरी तरीके से मैश हो जाएगा और उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। इसे थोड़ा बड़ा ही काट लें। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि वो पैन में चिपक जाएगा, इसलिए मैंने अभी डाला है। आप चाहो तो पहले भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा जैसे ये भुन गया उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और यह है कश्मीरी लाल मिर्च, ये एक टीस्पून है। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। यहाँ पे हमें आलू और बैंगन को थोड़ा सा अच्छे से भून लेना है ताकि ये मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और थोड़ा सा पक जाए। यहाँ पे इनको अच्छे से पकाने के लिए मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, अराउंड हाफ टी स्पून, और बाकी नमक हम बाद में डालेंगे। अभी मैं थोड़ा सा मिक्स करके इसे ढक कर पकाऊंगी ताकि आलू और बैंगन मसाले के साथ अच्छे से पक जाए। मीडियम हाई फ्लेम पे मैंने अराउंड तीन मिनट तक इसे ढक के पकाया है। अब मैं इसको एक बार और मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें चावल डालेंगे जिसको हमने भिगो के रखा था। अब मैंने छन्नी में छान लिया है, पूरा पानी निकाला है, उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ। डालकर अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने एच एम टी जो हम लोग रेगुलर राइस यूज़ करते हैं वो डाली हूँ। अगर आप बासमती चावल डालोगे तो थोड़ा आराम से मिक्स करना, अगर ये वाला रेगुलर चावल डालोगे तो आप इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं, चावल टूटने का डर नहीं रहेगा। अभी मैं एकदम अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि चावल, वेजिटेबल और मसाले सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। हमें एकदम इस तरीके से अच्छे से मिक्स करना है ताकि पैन में अगर मसाला चिपका हो तो वो निकल जाए। अब मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ गोड़ा मसाला। ये एक टीस्पून है। अगर थोड़ा सा आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो आप डेढ़ स्पून भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास गोड़ा मसाला नहीं है तो आप एक टीस्पून गरम मसाला भी डाल सकते हैं, बट गोड़ा मसाला डालने से masala bhat का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब मसाला डालने के बाद एक बार और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम लोग डालेंगे पानी जिसको हमने गर्म करके रखा है। मैंने चावल भिगोने रख दिया था, इसलिए मैं इसमें तीन कप पानी डाल रही हूँ। अगर आप चावल जैसे कि मैंने पहले बताया तुरंत डालोगे तो आप चार कप पानी डालना। अब पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हमें गर्म पानी ही डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है। ठंडा पानी डालेंगे तो चावल में उतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा और खिला खिला नहीं बनेगा। अब मिक्स करने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रोज़न मटर। ये फ्रोज़न मटर है इसलिए मैं अभी डाल रही हूँ। अगर आप फ्रेश मटर डालोगे तो जब आप बैगन डालोगे उसी समय फ्रेश मटर डाल के अच्छे से भून लेना। ये फ्रोज़न है इसलिए मैंने अभी डाला है। अभी मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून नमक। नमक पहले हमने हाफ टी स्पून डाला है, अभी एक टीस्पून डाला है। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक कर हम तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें का पूरा पानी पक नहीं जाता है चावल के साथ। अभी मैंने इसे अच्छे से पका लिया। आप देख सकते हैं इसमें का जितना पानी है चावल के साथ अच्छे से पक गया है, बट चावल हमारा 90 परसेंट तक ही कुक हुआ है। इसमें थोड़ा सा नमी है, पूरी तरीके से नहीं पका है। तो यहाँ पे एक बार हम चावल को अच्छे से ऊपर नीचे मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है चावल पका नहीं है और पानी पूरा ख़त्म हो गया है तो आप थोड़ा सा पानी गर्म करके इसके ऊपर छिड़क सकते हैं। अभी ढक के गैस का फ्लेम स्लो करना है और तब तक पकाना है जब तक कि चावल पूरी तरीके से नहीं पक जाता है। अभी धीमी आंच पे मैंने इसे अराउंड चार मिनट तक पकाया। चार मिनट बाद चावल एकदम अच्छे से खिले खिले बने हैं। इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। और यहाँ पे हम चेक करते हैं चावल पके हैं या नहीं पके हैं। चावल पूरी तरीके से पक गए हैं। अगर आप कुकर में बनाओगे तो दो विज़ल आने के बाद गैस का फ्लेम ऑफ कर देना। अगर आपको तुरंत ओपन करना है तो आप तीन विज़ल बाद गैस का फ्लेम ऑफ करके कुकर ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। अब जब ये थोड़ा सा नॉर्मल हो गया उसके बाद मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया। अगर तुरंत हरा धनिया डालेंगे तो हरा धनिया का कलर चेंज हो जाएगा। ये चावल आप दाल के साथ, रायता के साथ, किसी के भी साथ सर्व करो, सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। अब हमारे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी खिले खिले मसाला भात बनके रेडी है। मैं इसे निकाल रही हूँ सर्विंग बाउल में। अब आप भी ये टेस्टी मसाला भात ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, share और subscribe भी ज़रूर करें। Thank you.